दोस्तों, क्या आप जानते हैं बाई 2023 e-commerce का जो ग्लोबल ग्रोथ है वो पहुंच जाएगा 6.542 ट्रिलियन डॉलर्स। तो आप इमेजिन कर सकते हैं e-commerce का बिजनेस आज कितना बड़ा हो चुका है। अब आफ्टर पैंडेमिक बहुत सारे जो फिजिकल रिटेलर्स हैं, लार्ज स्केल बिजनेस ओनर्स हैं या स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर्स हैं या फिर छोटे-मोटे एंटरप्रेन्योर्स, वो सब आज ऑनलाइन पे अपना स्टोर खोल चुके हैं और थ्रू e-commerce अपने सारे प्रोडक्ट्स को सेल कर रहे हैं। चाहे फिर website हो Shopify की या अमेजॉन की, ईबे की, Woocommerce की, फ्लिपकार्ट की वगैरह वगैरह। यानी कि दोस्तों आज e-commerce जो है वो एक मेन स्ट्रीम बिजनेस बन चुका है। अब सबसे बड़ा जो चैलेंज इन लोगों के सामने और फोटो एडिटर के सामने ये आता है कि भाई हम जल्दी जल्दी अपनी फोटोज को किस तरह से एडिट करें, किस तरह से जल्दी जल्दी इमेज को रीटच करें और जल्दी से हम उसे बल्क के अंदर जो है एडिट करके अपलोड करें। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारा करंट सिनेरियो है फोटो एडिटिंग का वो थोड़ा सा स्लो है। वो ज़्यादातर उन लोगों को ध्यान में रख के बनाया गया है जो कि क्रिएटिव photography करते हैं। यानी कि अगर आपको पिक्चर्स एडिट करानी है तो जो सॉफ्टवेयर अवेलेबल है अभी वहाँ पर आपको 5 से 15 मिनट या कई बार 1 घंटे से ज़्यादा भी लग जाता है खाली एक या दो पिक्चर्स को एडिट करने में। और e-commerce में जो डिमांड होती है वो होती है बल्क में, तो वहाँ पर इस तरह के सॉफ्टवेयर जो हैं दोस्तों वो फेल हो जाते हैं। तो आज जो सॉफ्टवेयर मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही एक कमाल का सॉफ्टवेयर है। उस सॉफ्टवेयर के अंदर दोस्तों आप कुछ ही सेकंड्स में या कुछ ही मिनटों के अंदर अपनी सारी पिक्चर्स को ना केवल अच्छे से इमेज को रीटच कर पाएंगे बल्कि आप बल्क के अंदर सारी फोटोज को एडिट कर पाएंगे। तो इस वीडियो को कहीं छोड़ के मत जाइएगा। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं auto retouch software की। अब auto retouch software है दोस्तों, ये एक एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर है, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सॉफ्टवेयर है। आप जो भी पिक्चर्स इसको देंगे ये अपने आप उसको जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ में जो है गेज कर लेता है कि भाई कहाँ पर काम करना है, किस तरह से कहाँ का किन किन जगह पे स्किन को रिटच करना है, किस जगह पे जो है आपका क्लोथिंग को ठीक से दिखाना है। तो कुछ ही सेकंड के अंदर जो है आपकी पूरी पिक्चर एडिट होके या कुछ ही मिनटों में एडिट होके आ जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आपको किसी भी तरह की, चाहे आप एक फोटो एडिटर हो या आप e-commerce का बिजनेस ओन करते हो, यहाँ पर आपको किसी भी तरह की फोटो एडिटिंग की नॉलेज की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सिर्फ आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और आपकी पिक्चर्स जो है बहुत आसानी से कुछ ही सेकंड्स में एडिट हो जाएंगी। अब यहाँ पर आपको सिर्फ करना यह है कि आपको जाइए आप अपने, अपने क्रोम ब्राउजर पे और वहाँ पर आपको टाइप करना है W W dot autoretouch dot com. तो इस तरह से एक स्क्रीन आपकी खुल जाएगी। यहाँ पर आप दोस्तों, यहाँ पर ना तो इसकी कोई सब्सक्रिप्शन फीस है, ना ही कोई इसकी मंथली फीस है, ना ही इसके कोई ज्वाइनिंग चार्जेस हैं, ये एब्सोल्युटली फ्री है दोस्तों। अब यहाँ पर जो भी आपको खर्चा होता है वो वही होता है जितना आप यहाँ पर अपना काम करवाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपना एक अकाउंट जो है वो फ्री में साइन अप कर लीजिए और शुरू की कुछ जो इमेजेस हैं वो एब्सोल्युटली फ्री हैं, ताकि आप एक बार पहले ट्राई करिए, ट्रस्ट करिए, वेरीफाई करिए, तब जाके जो है आप इसके ऊपर अपना रेगुलर काम शुरू करिए। तो मुझे दोस्तों ये सॉफ्टवेयर बहुत ही अच्छा लगा और मैंने लास्ट 20 डेज टू 30 डेज इस सॉफ्टवेयर को यूज़ किया है पर्सनली, और वहाँ पर मैंने पाया कि भैया ये सॉफ्टवेयर जो है e-commerce के लिए और फोटो एडिटर्स के लिए बहुत ही एक यूजफुल सॉफ्टवेयर है। तो इस तरह से दोस्तों स्क्रीन आ जाता है जब भी आप जब आप W W dot E autoretouch dot com type करेंगे। यहाँ पर देखिए आपने मैंने अपना अकाउंट बना रखा है, hi M nine studio Mumbai. अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों कि 25% जो फैशन रिटेल मार्केट है वो घोस्ट मैनिक्विन शॉट्स के ऊपर ही आधारित है, यानी कि वहां पर घोस्ट मैनिक्विन शॉट्स ही चलते हैं। तो मैं आपको एक नमूना दिखा देता हूं। देखिए यहां पर इंडेक्स में आप आइए, यहां पर आपको क्लिक करना है घोस्ट मैनिक्विन पे और आप देखिए इस तरह से जो है घोस्ट मैनिक्विन का आप एक स्क्रीन खुल जाता है। अब नीचे कुछ पिक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अब आपको करना कुछ नहीं है, मान लीजिए आप इस तरह का शूट करते हैं, आपने मॉडल को खड़ा करना है, आपने इस तरह से उसकी फोटो ले ली, देखिए एक पैंट उसने पहना हुआ है, और दूसरा जो फोटो है आप उसको इन आउट करके, यानी कि जो पैंट का अंदर का हिस्सा है उसको बाहर निकाल के जो है आप ये क्लिक कर, यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं पिक्चर्स। तो जो हमारी जो इमेज है ये कहलाती है प्रोडक्ट इमेज, और दूसरी जो इमेज है ये कहलाती है हमारी इनले इमेज, यानी कि अंदर के हिस्से की। अब देखिए किस तरह से जो है ये जो हमारा ऑटो रिटच सॉफ्टवेयर है ये प्रोसेस कर रहा है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर ये हमें एडिट करके दे देगा। अब इस पिक्चर को अगर मैं डाउनलोड करूंगा तो देखिए आपको ये प्रीव्यू दिखाई देगा इस तरह से। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये इसका प्रीव्यू। तो आप देख रहे हैं कुछ ही सेकंड्स के अंदर हमारा जो है मैनिक्विन का शॉट्स जो है बिल्कुल घोस्ट मैनिक्विन वाले शॉट्स में तब्दील हो गया। तो बहुत ही आसान है दोस्तों। इसी तरह से आप एक पिक्चर और मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पर देखिए ये मैनिक्विन के ऊपर एक ड्रेस डाला हुआ है, ये हो गया फ्रंट का पिक्चर, और ये देखिए आप पीछे दूसरा जो है इनले शॉट है ये है अंदर के हिस्से का। अब अगेन जो आप दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पर दिखा रहा है ऑटो रिटच इज प्रोसेसिंग. तो ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दोस्तों बेस्ड सॉफ्टवेयर है ये आपको देख लेता है कि भाई कैसे मैनिक्विन को रिमूव करना है और किस तरह से आपको जो है घोस्ट मैनिक्विन वाला शॉट्स देना है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर जो है कितनी कुछ ही सेकंड्स के अंदर हमारा ये शॉट भी जो है एकदम रेडी हो गया। मैं इसे भी डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ एक बार, ताकि आपको एक आइडिया आ जाएगा। So friends now you can have a look at this shot. आप देख रहे हैं बहुत ही बेहतरीन शॉट हमें दोस्तों मिला है और ये काम हमने कुछ ही सेकंड्स में कर लिया। ना हमने किसी भी तरह का फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज किया, ना ही हमने किसी फोटो एडिटर को हायर किया। कुछ सेकंड्स के अंदर ही हमारा ghost mannequin shot is ready. अब यहाँ पर दोस्तों आपको दो फाइल टाइप्स के ऑप्शन मिलते हैं, एक है पीएसडी का और एक पीएनजी। अगर आपको अपनी फ़ोटोज़ को थोड़ा सा और एडवांस में फोटोशॉप में एडिट करना है तो यहाँ पर आप पीएसडी के अंदर भी इसे प्रोसेस कर सकते हैं। Otherwise PNG is fine and this picture is ready to use, यानी कि आप सीधे से अपलोड कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों इसकी कॉस्टिंग की, तो यहाँ पर आप इसे प्रोसेस कर सकते हैं ओनली 0.50 यूरो के अंदर, यानी कि अगर इसे हम रुपीस में ट्रांसफर करें तो कुछ 43 रुपीस समथिंग आता है। तो आपने 43 रुपीस के अंदर दोस्तों आप देख पा रहे हो कि आपने पूरा एक मैनीक्वीन, घोस्ट मैनीक्वीन का शॉट जो है वो क्रिएट कर लिया without helping of any editor और without having any knowledge of Photoshop या फोटो एडिटिंग। और सबसे बड़ी बात है, ये काम सारा आपने कुछ ही सेकंड्स में कर लिया। अब दोस्तों बात करते हैं इसके कुछ और वर्कफ्लो टेम्पलेट्स की। तो यहाँ पर आपको ऊपर जाना है, इस तरह से आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको देखिए बहुत सारे वर्कफ्लो टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ एक रिमूव background वाला। तो मैंने इस पर क्लिक किया है, देखिए इस तरह से, और इस तरह से देखिए पूरी स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन मिलता है स्किन रीटच का, set on canvas, add ground shadows, extract patch, colour palette, edit file name, crop face, trim to content, export. तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने ज़रूरत का जो भी आपका वर्क फ्लो है उस हिसाब से सारे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, अपलोड इमेज और यहाँ पर जो है एक फाइनल आपकी जो प्रोसेस होकर इमेज आएगी वो आपको दिखाई देगी। तो मैं फॉर एग्जांपल आपको दिखाता हूँ, एक मैं पिक्चर अपलोड करता हूँ एक प्रोडक्ट की। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक पिक्चर को जो है देखिए अपलोड किया इस तरह से। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कुछ ऑप्शन आते हैं, select clothing and model, select only clothing, select object, remove the plain background. तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट चूज किया था, तो आप देख रहे हैं background कितनी जल्दी उसने रिमूव कर दिया। अब अगर हम बात करें स्किन रिटच की, तो ये टॉय है, तो मैंने स्किन रिटच का ऑप्शन छोड़ दिया है। नाउ मैं नेक्स्ट ऑप्शन ले रहा हूँ सेट ऑन कैनवास। तो आप देख रहे हैं कि अब ये जो है ऑटोमेटिकली प्रोसेस कर रहा है इसको AutoRetouch. और यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं पैडिंग का, उसके अलावा जो है आपको ऑप्शन मिलता है साइज़ का, तो आप साइज़ एंड विड्थ अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अलाइनमेंट का ऑप्शन मिलता है, अलाइनमेंट भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, सेंटर पे रखना है, लेफ्ट पे रखना है, राइट पे रखना है, इट्स अप टू यू आपको कैसे करना है। और आप यहाँ देख रहे हैं कि देखिए सेट ऑन कैनवास, यानी कि पूरा देखिए आप पूरे वाइट background पे आ गया है। अब इसके बाद हम जो है यहाँ पर आप चूज़ करते हैं एक और, आ, जैसे कि अगर मुझे मान लीजिए फेस को क्रॉप करना है तो मैं क्रॉप फेस वाला भी यहाँ पर ले लेता हूँ। देखिए इस तरह से ऑप्शन, तो ये थोड़ा सा फेस को क्रॉप करेगा, बट जनरली ये पिक्चर जो है क्लोथिंग वाले उसमें ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल देखिए दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फेस इस तरह से क्रॉप हो गया है। अगर मैं इसे हटा दूँ यहाँ से तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम जो है ट्रिम टू कंटेंट भी कर सकते हैं, यानी कि इसको थोड़ा सा अगर हमें और ट्रिम करना हो तो मैं देखिए इस तरह से मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो AutoRetouch अब दोबारा प्रोसेस कर रहा है इस इमेज को, और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसको थोड़ा सा ट्रिम किया है। Now this is the final preview and download. तो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा देखिए दोस्तों तो कितनी आसानी से जो है हमने यहाँ पर लेट मी डाउनलोड दिस. तो आप इसको प्रीव्यू, ये देखिए ये प्रीव्यू आप देख पा रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कितनी आसानी से जो है हमने यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा डिटेलिंग के साथ में जो है पिक्चर आपका आया है। और इस इमेज को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर अगर हम बात करें इसकी प्रोसेस इमेजेस की, तो इसकी जो कॉस्ट आ रही है दोस्तों वो आ रही है सिर्फ पॉइंट वन जीरो यूरो, यानी कि अगर हम उसे कैलकुलेट करें इंडियन रुपीस में तो कुछ आठ रुपये पचास पैसे, आठ रुपये साठ पैसे के अंदर आपने पूरा background भी आसानी से रिमूव कर लिया। चलिए एक नमूना मैं आपको और दिखाता हूँ दोस्तों यहाँ। तो अब एक मैं एक, एक अपना फैशन इमेज में आपको अपलोड करके दिखा रहा हूँ, देखिए इस तरह से। एंड यहाँ मैंने सेलेक्ट किया सेलेक्ट क्लोथिंग एंड मॉडल। तो अब आप देख रहे हैं ये प्रोसेसिंग जो है दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। So it takes some seconds, आपको थोड़ा सा पेशेंट होना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत आसानी से जो है पूरा ये जो background है वो ये सॉफ्टवेयर बिल्कुल रिमूव कर देता है। लेट्स हैव अ लुक. ये देखिए पूरा background हमारा यहाँ पे रिमूव हो चुका है। अब अगला जो ऑप्शन रहेगा दोस्तों वो रहेगा हमारा स्किन रिटच। तो मैं यहाँ पर जो है इस तरह से देखिए दोस्तों स्किन रिटच। तो अब ये स्किन रिटच क्या करेगी, ऑटोमेटिकली जो मॉडल का फेस का स्किन है, हैंड्स का स्किन है, वो बिल्कुल रिटच कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, सब कुछ जो है ये सॉफ्टवेयर कर रहा है। लेट्स हैव अ लुक. ये देखिए स्किन भी जो है अच्छे से रिटच हो गया है। मैं आपको एक थोड़ा सा प्रीव्यू दिखा देता हूँ। ये देखिए ये स्किन कितने अच्छे से जो है पूरा रिटच हो गया है। So this this is very easy to use दोस्तों, बहुत ही यूज़र फ्रेंडली सॉफ्टवेयर है ये। अब बात करते हैं दोस्तों इसके अगले हम फीचर की। तो यहाँ पर मान लीजिए अगर मुझे सेट ऑन कैनवास, तो ये देखिए ये पूरा वाइट background के ऊपर आ जाएगा। Now this picture is ready to upload on Shopify, Amazon, Flipkart, Woocommerce, जहाँ ईबे, जहाँ भी आप इस तरह का काम कर रहे हैं। ये देखिए पिक्चर पूरा आ गया है। नाउ अगेन इसका मैं आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ दोस्तों। So this is the preview. So मेरा कहने का मतलब है दोस्तों कि ये जो सॉफ्टवेयर है आपको बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं लगेगा एक बार आप इसे यूज़ करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि आपको यहाँ पर किसी भी तरह की कोई सब्सक्रिप्शन फीस नहीं देनी है, किसी भी तरह का किसी भी तरह का आपको मंथली मेंबरशिप या इस तरह का कोई चक्कर नहीं है। आप जितना यूज़ करते हैं उतना ही पैसा आपको देना है। फॉर एग्जांपल अगर इस पिक्चर को मुझे डालना है तो मुझे सिर्फ देना पड़ेगा पॉइंट वन जीरो, यानी कि आठ रुपये साठ पैसे मुझे देने हैं और ये पिक्चर मेरी रेडी हो गई। अब दोस्तों बात करते हैं इसके एक और वर्क फ्लो की। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं अमेजन अमेजन का main image fashion on figure square, तो ये भी काफ़ी पॉपुलर है। आपको सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे इस तरह से जो है प्रोसेस करना है। अगेन आप देख पा रहे हैं पूरा इस तरह से जो है आपका एक पूरा स्क्रीन आ जाता है। यहाँ आप अपने वर्क फ्लो का नाम दे सकते हैं। फिलहाल जैसे कि अमेजॉन का है तो मैं डाल देता हूँ अमेजॉन माई फोटोज़ करके। तो यहाँ मैंने जो है अपना अमेजॉन माई फोटोज़ करके अपने वर्क फ्लो को एक नाम दे दिया। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक पिक्चर अपलोड करके दिखाता हूँ, देखिए इस तरह से। और ये पिक्चर मैंने कुछ टाइम पहले शूट की थी। तो आप देख सकते हैं कि मॉडल का फोटो जो है बिल्कुल अपलोड हो गया है इधर। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं अब जो ये पिक्चर हमारी ऑटो रिटच प्रोसेस कर रहा है। तो मैंने पहले डाला है background, रिमूव background का। तो देखते हैं background रिमूव होता है कि नहीं।
तो आप देख रहे हैं कि इस तरह की जो पिक्चर है अमेज़न पे बहुत लोग अपलोड करते हैं और बहुत आसान है इसको एडिट करके प्रोसेस करके। देखिए पूरा background हमारा रिमूव हो गया है। दूसरा ऑप्शन जो मैंने डाला है वो डाला है क्रोप फेस का। तो कई जो देखिए यहाँ पे फेस भी हमारा बहुत आसानी से क्रॉप हो गया, आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। और ऑटोमेटिकली देखिए सेट ऑन कैनवास यानी कि प्योर व्हाइट background पे उसने पिक्चर को डाल दिया है। Now it is ready for export. तो आप इसे जेपेग के अंदर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपको खाली प्रीव्यू दिखाना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे ये देखिए ये इसका ये प्रीव्यू आ गया है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पूरा अच्छे से स्किन भी रिटच हुआ है पूरा, और आप पूरा पिक्चर देख पा रहे हैं, फेस भी अपना आप उसने जो है क्रॉप कर दिया है। अब बात करें अगर इस तरह की पिक्चर की कॉस्टिंग की, तो अगेन कॉस्टिंग कितनी आ रही है, पॉइंट वन जीरो यूरो, यानी कि लगभग आठ रुपये पैंसठ पैसे, आठ रुपये चालीस पैसे, वो आप कैलकुलेट कर लीजिए। तो it's very easy, it's very quick दोस्तों। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस चुनने हैं अपने हिसाब से, अपने वर्क फ्लो के हिसाब से। बाकी का सारा काम जो है दोस्तों ये सॉफ्टवेयर करके आपको देगा। तो दोस्तों आपको ये सॉफ्टवेयर कैसा लगा, आपको इसकी परफॉर्मेंस कैसी लगी, क्या आपको ये यूजफुल लगा या नहीं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पर्सनली आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे कौन सा फीचर अच्छा लगा, तो इसमें सबसे अच्छा फीचर दोस्तों मुझे लगा घोस्ट मैनीक्वीन का, जो कि बहुत सारे लोग जो है एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है जो कि इस तरह के पिक्चर्स वो लोग अपलोड करते हैं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है दोस्तों मल्टीपल इमेजेस का, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ पर आप ऐड मल्टीपल इमेजेस कर सकते हैं, यानी कि आपने आठ दस पिक्चर डाल दी या पंद्रह बीस पिक्चर डाल दी प्रोडक्ट इमेजेस की, पंद्रह बीस उसके इनले इमेज डाल दिए, और वो एक साथ बल्क में आपको जो है पूरा प्रोसेस करके आपको एक फाइनल इमेज जो है घोस्ट मैनीक्वीन का शॉर्ट्स आपको दे देगा। तो यहाँ पर आपका जो काम है वो कुछ ही मिनटों के अंदर खत्म हो जाता है दोस्तों। तो ये सबसे अच्छा फीचर लगा मुझे। और दूसरा जो मुझे फीचर अच्छा लगा दोस्तों वो लगा इसका प्राइसिंग। तो प्राइसिंग जो है दोस्तों वो बहुत ही रीजनेबल है। आपको इतनी सस्ती चीज़ आपको कहीं मिलने वाली नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर आप एक फोटो एडिटर हायर करते हो तो आप, आप खुद जानते हो कि उसमें कितना पैसा खर्च होता है। और जो लोग फोटो एडिटर्स हैं उनके लिए भी ये सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है, जो कि दूसरी कंपनीज के लिए इस तरह का काम करते हैं, तो आपका भी जो है वर्क फ्लो बहुत ईजी हो जाएगा। अब कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको इस सॉफ्टवेयर का लाभ उठाना है तो सबसे पहले आपको जाना है W W W dot auto retouch dot com पे। वहाँ पर यहाँ पर साइन अप करने का आपको एक रुपया भी खर्च नहीं कर रहा है, इट इज़ एब्सोल्युटली फ्री. आप वहाँ जाके फ्री में साइन अप कर सकते हैं। फर्स्ट ट्रायल इमेजेस जो हैं आपकी, कुछ ट्रायल इमेजेस वो एब्सोल्युटली फ्री है, ताकि आप उनको एक बार जो भी पिक्चर्स हैं आप अपना पिक्चर्स क्रिएट करिए, यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर को ट्राई करिए और सबसे पहले जो है आप वेरीफाई करिए जो भी मैं कह रहा हूँ वो सही है कि नहीं। जब आप पूरी तरह से वेरीफाई कर लें, जब आप पूरी तरह से ट्रस्ट कर लें, तब जाके आप इसे अपने प्रोफेशनली यूज़ कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर कोई सब्सक्रिप्शन फीस नहीं है, कोई मंथली पेमेंट नहीं है, कोई मेंबरशिप फीस नहीं है। आपको उतना ही पैसा खर्च करना है जितना कि आपने इमेजेस को प्रोसेस किया है या यूज़ किया है, और वो आपके ऊपर इस तरह से क्रेडिट आपका आता रहेगा, बैलेंस आपका आता रहेगा। प्रोसेस पीएनजी फाइल या आपको एक्सपोर्ट करना है उसको पीएसडी में, वो सारी कॉस्टिंग आपको बताता रहेगा। तो ओवरऑल मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ, कुछ साढ़े आठ रुपये से लेके maximum forty three forty five rupees तक का खर्चा आता है, डिपेंडिंग कि आप कौन सा किस तरह के पिक्चर्स को यहाँ पर आप इमेज रिटच करवा रहे हैं उनकी, किस तरह की आप एडिटिंग कर रहे हैं और किस तरह का वर्क फ्लो है आपका। One more thing, very important thing दोस्तों, कि अगर आप Shopify पे या Woocommerce के ऊपर अपना स्टोर चलाते हैं तो यहाँ पर आपको थर्ड पार्टी सिस्टम का जो प्लगइन है उसका भी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया, तो उसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। सो ओवरऑल दोस्तों मेरा 15-20 दिन का जो एक्सपीरियंस रहा वो काफ़ी अच्छा रहा और मुझे ये सॉफ्टवेयर पर्सनली बहुत यूजफुल लगा, इसीलिए मैं दोस्तों अपने चैनल पे लाया और इसका रिव्यू किया आपके सामने। आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे इंतजार। जल्दी मिलता है फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.